हे गाई स्वागत आपका एक बार फिर से हमारे चैनल में तो यार आज की वडियो बहुत ही ज्यादा इंफरमेटिव होने वाली है तो यार जैसा कि चानते हो सेंटरल उनिवर्सिटी इंटरेंस टेस्ट जो इस साल होने वाले हैं mca courses को ले करके तो दोस्तो इसमें जो है हमारे टॉप के सेंटरल उनिवर्सिटी में admission मिलेगा mca course के लिए तो इससे related जो है बहुत सारे doubts आ रहे हैं दोस्तो बच्चों के बहुत ही ज्यादा मतलब कि आप सोच नहीं सकते हूँ इतने सारे doubts आ रहे हैं और इतना ज्यादा informations भी available नहीं है हमारे social media पर हो गया है या फिर youtube चैनल पर हो गया है इससे related बहुत सारे youtube वीडियो भी नहीं बन पा रहे हैं खासकर हमारे mca courses को ले करके तो इससे बहुत ही जो हमारी जानकारिया नहीं मिल पा रहे है इस courses को ले करके तो जैसा कि आप जानते हो पहले कुछ दिनों वीडियो बना रखा था तो यह जो syllabus है वो हमने NTA की website से ही उठाया था जब जो इनका information प्रॉचर लांच हुआ था जब इनका notification आया था CU, ET, PG courses के लिए इस बार admission होना है MCA courses में भी तो जो है Central University इसमें कुछ और add की गई थी तो उसमें मारे JNU, BHU में admission होना था होना है इस साल MCA courses के लिए तो यार दोस्तों इसका syllabus क्या होने वाला है हमने इस पर एक वीडियो बना करके रखा था लेकिन अब बहुत सारे काफी ज्यादा अंतर है तो दोस्तों ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इस NTA की जो है website में अभी एक latest syllabus upload किया गया है उसमें जो हमने syllabus बताया था और जो यह NTA की इस बार वाली syllabus है इसमें थोड़ा सा अंतर है थोड़ा क्या काफी ज्यादा अंतर हमें देखने को मिल रहा है तो यार आज की वीडियो पूरी उसी पे रहने वाली रिवाइस syllabus पर हम डिसकस करने वाले है आज पूरा कि क्या-क्या हमारे syllabus में changes किये गया है क्या pattern में भी changes किये गया है और क्या-क्या निगल के आ रहे हैं पिछले 10 दिनों में लगबग 2 notification जो है NTA की website पे डाली गई है त जो हमें form feel करने तक कि सारी जानकारिया आज आपको इसमें मिल देखने को मिलेगी तो वीडियो को लाज तक जड़ो देखना मैं एक बार फिर से आपको बता दूँ तो चलिए ज्यादा दरी ना करते हैं वीडियो को सुरू करते हैं मेरा नाम है राहूल और मैं आप लोग का स्वागत करता हूं मेरे छोटे से यूट्यूब चैनल पर जहां मैं छोटे मोटे ग्यान देने की कोशिस करता रहता हूं तो यहार चलिए आज की यूडियो पूरा जो है ऑफिसियल ही तरीके से रहेगा हम अपने ऑफिसियल वेब तो दोस्तों देख हिए दो जो हमारे लेटिस्ट इन नोटिफिकेशन डाले गया है एक 28 मैं को डाला गया था और यह कोड़्ालाक गया था तो यह बहुत यह 就可以 देख लेता है तो दोस्तों यह रही information जो है इसमें code दिये गया है और पेपर पैटन दिया गया है कौने से कोड होने वाले हैं MCA के लिए और क्या पेपर पैटर्न होने वाले कितने कुछिशन्स आने वाले तो यह जो 28 मैं को डाला गया था मैं वह वह प्राउचर आप लोगों को दिखा रहा हूं मैं इसको बढ़ा कर लेता हूं तो या तो दोस्तों यह देखें नियू करके 529 है यह PGQP26 PCA कंप्यूटर एप्लिकेशन तो MCA यहां पर लिखा गया है साफ साफ MCA यहार पैटर्न देखें 25 जेनरल का होने वाले 75 जो डोमेंग स्पेसिफिक नॉलेज कुछिशन्स होने वाले हैं वह इसका जो पेपर पैटर्न है यह यह लिए दिया गया है यहां पर 28 मैं वाला ब्रॉशर में जो नोटिफिकेशन डाला था अपने ओफिस्यल वेबसाइट पर तो आप उहां पर तो इसमें आप देख सकते हैं 26 दिया गया लाज में MCA कोर्स भी लिखा गया है और यहां पर भी देखें PGQP26 में MSC कोर्स भी आता है तो MSC और MCA अगर यह कोड आप फॉर्म फिल करने का option महां पर मिलेगा MSC चुच करने के लिए MCA इसी के अंडर में आ जाता है दोनों इसी कोड के PGQP26 में तो इसमें बहुत सारी confusion मतलब धेरो सारी confusion आ रहे हैं इस कोड को ले करके तो यहार हमारा MCA का कोर्स है PGQP26 यह कोड आप रटलो यह कोड आप फॉर रहा है यह नहीं दिख रहा है अगर आपको MSC भी दिख रहा है तो आपको फॉर्म बिंदास फिल कर सकते हो आपको MCA कोर्स में ही admission मिलेगा PGQP26 जो है यह कोड है इसी से रिलिटेड आपको वहां पर admission मिलेगा MCA कोर्स के अंडर तो यह देखिए हमारे सेम कोर्सेस हैं एमटेक में एमटेक भी आ जाता है इसी कोड के अंदर तो MSC भी आता है यह देखिए अलग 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 इन उनिवर्सिटी का जो है अपना eligibility criteria यहां पे दिया गया है लेकिन paper का pattern सब में सेम होगा आपका eligibility criteria है उससरी 4 different होता है जो जैसे कि BHU में 55% है तो यहार GNU में 60% है त तो मतलब अपना-पना college जो है अपना eligibility criteria एक minimum set करके रखते हैं सिर्फ वो इसमें दिया गया है इसमें हमारा ब्रॉचर दिखाने का सिर्फ एक ही motive है कि हमारा जो code है दोस्तों वो यह है PGQP26 तो यह code आप form fill करने time जरूर डालना याद से डालना और अच्छे से डालना आपक 28 माई वाल है application 28 माई वाला ब्रॉचर अब चले आपको दिखा देते हैं 3 जून को क्या आया था उसमें क्या अंतर था इसमें पर तो 3 जून में देखें यह रही हमारी यह हमारे तीन जून को डाला गया था तो देखिए इसमें भी हम गोड़ देख लेते हैं तो दोस्तों यह देखिए इसमें PGQ P26 है कंप्यूटर साइंस और MSC दिया गया है पेपर का पैटन वही सेम है अपने जो उनिवर्सिटी है अलग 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 अलिविटिक राइटरिया वो सो कर रहे है यहां पर और देखिए सारे के सारे आपको MSC के अंडर में आ जाते हैं दोस्तों तो आप स्रिफ यह कोड डाल देना और कोड डाले के बाद आपना सीधा सिंपल सा जो फॉर्म का प्रोसेस है आगे आराम से आप फिल कर सकते हो अगर आपको रजिट्रेशन का जो है पॉर्म फिलिंग का अगर से लिटेर वीडियो बनाई है यह कोड को हमें में मेंसन किया गया बहुत बार मेंसन किया मैं एक ही कोड को बार बार रिपीट करके बोल रहा हूं कि गलती नहीं होना चाहिए यह छोटी सी मिष्टेक आपको भार ही भरकम का सामना करना पड़ सकता है तो चलिए यह तीन इनफॉरमेशन पर आना है फिर यह देखे सिलेवस है और फिर सिलेवस में आपको सब से नीचे आ जाना है स्क्रॉल करते हुए सब से नीचे में हमारा PGQP26 का जोग सिलेवस दिया गया है तो यह देखें MCA Computer Science and Information Technology PGQP26 फिर से मैं एक बार बोल दिया तो चलिए सिलेवस खोल लेते हैं तो यार यह रही सिलेवस तो इसमें हमारे दिन देखें जो डिवाइट किये गए है वो थिंकिंग एंड डिसीजन मेकिंग तो थिंकिंग एंड डिसीजन मेकिंग में तो यहां पर दिये गए है जिएमेटरिकल डिजाइन इडेंटिफिकेशन सेलेक्शन सफ रिएटेड रिलेटर्स वर्ट फिगर मतलब सीधान से दिये आप अनलिटिकल और लॉजिकल रिजिनिक जो आप पढ़ते आ रहे तो सिर्फ उसी को पढ़ोगे तो आपका यह सेक्शन किलियर हो जाएगा और और जो पेपर का पैटर्ण वही है जो हमने पीछले वीडियो में सी यूई टि जो सेमेटर का पैटर्न वही है लेकिन इसमें सिर्फ मैघ का वर्टेज जयादा दिया गया तो डोमेन में का तो हमारे computer से related ही questions आने वाले हैं तो यह computer से related तो हमें एदम बहुत ही कम syllabus दिया गया है तो इससे भी हम अगर जो कोई और इससे related paper का pattern से related और को information आती है तो आपके सामने हम जरूर लेकर के आएंगे लेकिन अब फिलाल syllabus तो यही है और paper pattern का जो दिखाएंथ है आपको वह भी दिखा दियें तो मतलब सेम तो उसी तरह ही है तो 25 questions जो है आपको जेनरल aptitude से related अनलिटिकल ability से आने वाले हैं और 75 questions जो है आपके domain से target ही आएंगे तो दोस्तों मैं तो इक बता देता हूं कि आप यह cover तो करोगी करोगे जो निमसेंट के aspirant है या फिर पहले से जो भी आप पढ़ी रहे होगे तो यह सब तो आप पढ़ी रहे होगे तो आपको इसमें ज्यादा problem नहीं आने वाला है तो आप जो में मूता जात है computer पे computer का syllabus हमने पहले बताया था तो उससे बहुत ज़्यादा सॉटर कर दिया गया है उसमें अपना तरीके से नहीं बता अपना तरफ से नहीं बताया था जो syllabus में दिया गया था पहले वही डिसकस किया था उसमें लेकिन इस पे दुम सिंपल सा computer concept दिया गया देखे organization based computer basis क जो input output हो गया central processing unit के बारे में कुछ पुछ लिया जाएगा फिर data representation हो गया और आपको तो ऑफिसेल पे ही believe करना है तो ऑफिसेल तो यह रही दोस्तों तो इसी से related questions भी आने वाले तो आप इसे देखके follow कर सकते हो और इसी से related आप तैयारी भी कर सकते हो और इसे related और भी कोई notification आता है या कुछ और syllabus में changes होते हैं या paper pattern में changes होते हैं तो मैं तो आपके सामने हूँ ही हूँ है ही हूँ फिर से लेकर करके आऊँगा एक नय वीडियो तो तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहे और बस अब यतोर निमसेंट का exam आने वाला है तो उसी पर जादा focus रखना है हम लोगों को तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही मिलते हैं next वीडियो में I hope see you it is related कुछ कुछ मतलब कुछ थोड़ा सा जो है आपको information मिला हुआ I hope पूरा तो नहीं ही मिल सकता है एक वीडियो में बहुत सारे डाउट है बच्चों के क्या-क्या डाउट है वो हमें भी नहीं पता है तो आप अपने डाउट हमारे comment box में डाल सकते हो या फिर हमारे जो टेलिग्राम गूरूप है MCEG या वहाँ पर भी message छोड़ सकते हो हम वहाँ पर reply देने की कोशिस करेंगे और YouTube कमेंट क सब्सक्राइब युकार देने की कोशिस करेंगे सो थैंक यू मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक कि लिए कीप लगने